भाइयों बैक टू बैक विन करने के बाद जो है दोबारा से फिर हाजिर हूँ आपकी सेवा में। और भाइयों सबसे पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद यार आप लोगों का, आप लोगों ने जो है मेरे पर विश्वास दिखाया कि मैं आपको विन करा सकता हूँ। और भगवान की कृपा से मेरा इसमें कोई योगदान नहीं है भाइयों, मैं सच बोल रहा हूँ। मैं तो सिर्फ जो है ना आंकड़े इकट्ठा करता हूँ और उसकी तरफ से जो है थोड़ा दिमाग लगा कर सोच समझ कर जो है ना आप लोगों के लिए एक टीम दे देता हूँ। और अभी तक जो है उस मेहनत के अंदर जो है भगवान ने भाई आशीर्वाद दिया है, जिसकी वजह से हम जीत पा रहे हैं। दोस्तों मैं एक बात और आपको बोलना चाहूँगा, ये एक प्रेडिक्शन होती है जो कि अभी तक हमारी ठीक चल रही है। और जैसे कि मैं बोलता हूँ कि आपको दस में से आठ मैं जितवाऊँगा, तो उस पर देखो जो है कहीं ना कहीं अभी तक तो वह सभी ठीक चीज़ें ठीक चल रही हैं और आगे भी ऐसे ही चलता रहे, भगवान करे। तो जो मेन बात मैं कहना चाहता हूँ कि भाई अभी अच्छा टाइम चल रहा है तो अच्छे टाइम में सभी चीज़ें अच्छी होती चली जाती हैं, ठीक है। लेकिन ये समय जो है ना एक साथ या एक जैसा कभी नहीं चलता, इसमें बदलाव आते रहते हैं, ऊपर नीचे हार जीत ये चीज़ें चलती रहती हैं, ठीक है भाइयों। तो मैं सिर्फ एक ही बात बोलना चाहूँगा कि अगर कुछ चीज़ें ठीक नहीं रहती तो उस समय भी जो है आप लोग मेरा साथ बना कर रखें, साथ ना छोड़ें, क्योंकि बुरे समय में जो है ना भाई लोग आमतौर पर साथ छोड़ जाते हैं। तो ये बात मैं पहले ही बोल रहा हूँ वीडियो शुरू होने से पहले कि भाइयों अच्छा बुरा समय चलता रहेगा और भगवान की कृपा से ना बुरा समय कभी आने भी नहीं देंगे आप पे। बाकी ये भाई प्रेडिक्शन होती है, गलत तो ठीक चलती रहती है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि आपको जो है ना नुकसान में ना कभी जाने दो, ठीक है भाइयों। और यूट्यूबर्स के जैसे ना मैं ये आ, वो काम नहीं करता कि मैं टीम कुछ और दिखा रहा हूँ पहले और बाद में विनिंग दिखा देता हूँ, वो कभी नहीं हुआ। आप ऊपर की जितनी भी विनिंग पड़ी है ना भाई सभी देख सकते हो। अगर मैं हारा हूँ वो भी मैंने डाली हुई है कि आज मेरा अच्छा नहीं गया, और जिस दिन मेरा अच्छा जा रहा है वो तो मैं आप लोगों के पास साथ डाल ही रहा हूँ हर चीज़ को, ठीक है भाइयों। तो जैसे मैं प्रेडिक्शन देता हूँ, जो चीज़ें मैं बोलता हूँ उसको ना थोड़ा सा आप अगर आप देख रहे हो तो उसको ना थोड़ा नोट कर लिया करो, चाहे आप किसी नोटबुक में कर लो नोट या अपने फ़ोन में निकालो, नोट्स में जाओ और वहाँ पे लिख लो चीज़ें, क्योंकि यही चीज़ें भाई मैं सुनता हूँ ध्यान से और यही मैं आप लोगों को बता देता हूँ, मैं इसमें कुछ अलग नहीं करता, ठीक है। मैं भी कहीं से इकट्ठा कर लेता हूँ, कहीं से सुन लेता हूँ, तो आपने भी ऐसा ही करना भाई। अगर मेरी टीम पे आपको फेथ होता है तो आप जो है ना भाई मेरी टीम पे रहो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, एक टीम अपनी भी लगाओ, ठीक है, जो कि मैं हर बार बोलता हूँ। और पिछली जितनी मर्जी वीडियोस देख लो भाई, मैं यही बात बोलता हूँ, मैं कभी भी क्रेडिट नहीं लेता कि मैंने कुछ ऐसा कर दिया वो कर दिया, सारा का सारा क्रेडिट आप लोगों का है, क्योंकि आप लोग जो है मेरे पे फेथ दिखाते हैं और वो फेथ जो है मेरे को एनर्जी देता है काम करने के लिए, ठीक है। इतनी ठंड हो रखी है भाई, अभी रात को शूट कर रहा हूँ आप लोगों के लिए वीडियो, आप शायद इसको सुबह देखें या रात को ही देखें, लेकिन मेहनत लगती है भाई किसी भी काम में, इतने आंकड़े इकट्ठे करना बहुत मुश्किल काम है। तो उसके लिए जो है ना भाई जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को लाइक कर लेना। बहुत होगी बातें, अब करते हैं भाई कल की बात, यानी कि काम की बात। मैच जो होने जा रहा है गाबा स्टेडियम ब्रिस्बेन में, ब्रिस्बेन का होम ग्राउंड है और मैच होने जा रहा है Brisbane versus Hobart Hurricanes. Team कौन सी स्ट्रॉन्ग है? टीम मेरे को जो लगती है स्ट्रॉन्ग वो लगती है भाई अभी तो Brisbane Heat दिख रही है, लेकिन मैं आपको एक और बात बता दूं, कल के मैच के अंदर जो है टॉस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। और जैसे वीडियो में शुरू करने से पहले मैं बता देता हूं आपको, मैं हूं गुरजिंदर सिंह, अब प्रोफेशनल क्रिकेट कोच, और पहले प्रोफेशनल क्रिकेट भी खेला करता था, और इसी प्रोफेशन की वजह से जो मैंने एक और नया प्रोफेशन चुना है वो है आप सभी भाइयों को जो है टीम देने का, जो कि अभी तक तो भाई ठीक चल रहा है, और अगर आगे भी आपका प्यार और दुआएं साथ रही तो आगे भी अच्छा ही चलता रहेगा। क्योंकि भाई मेरे अंदर कोई छल कपट तो है नहीं यार, आप लोग समझ ही गए होंगे अभी तक, जिन्होंने भी अभी तक वीडियोस देखी है मेरी पिछली। मैं तो सीधी साधी बात करता हूँ भाई, सीधी टीम देता हूँ, कोई बहुत बड़ा ना तो मैं कोई यूट्यूबर हूँ और ना ही कोई मैं बहुत ज्ञानी बाबा हूँ, ना मेरे अंदर ये चीज़ें हैं, ठीक है भाइयों। और लेकिन जितवा देता हूँ भाई, इतना भगवान की कृपा है। तो अब बात कर लेते हैं, जैसे मैंने बताया कि भाई मैं प्रोफेशनल हूँ, क्रिकेटर रहा हूँ और क्रिकेट कोच हूँ, तो बात भी प्रोफेशन से ही करूँगा। कोई भी मैच होता है वो डिपेंड करता है उस विकेट के ऊपर, उस पिच के ऊपर। और इस ग्राउंड की पिच क्या कहती है वो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ। इस ग्राउंड के ऊपर भाई रहता है बाउंस, ब्रिस्बेन की जो विकेट रहती है वो बाउंसी ट्रैक रहता है, बाउंस यानी कि मीडियम पेसर्स को मिलती है हेल्प। और अगर कोई मीडियम पेसर जिसकी हाइट ज़्यादा है तो वो आपकी टीम में मस्ट पिक होना चाहिए, चाहे आपकी दोनों टीमों में एक मीडियम पेसर हाइट वाले हैं, दोनों को ले लो भाई, उसको हेल्प मिलने वाली है कल हंड्रेड इन वन परसेंट, अगर पिच ऐसी रही जैसी ब्रिस्बेन की रहती है, ठीक है भाइयों। और दूसरी बात मैं एक और आपको बता दूं, बाउंस बेशक इस विकेट में रहता है लेकिन बल्लेबाजी के लिए विकेट अच्छी रहती है, और जैसे जैसे बल्लेबाजी इस पर होती रहती है तो विकेट की क्वालिटी जो है लो होती चली जाती है। यानी कि टॉस जीतकर जो है पहले टीम्स जो है पहले बैटिंग करती हैं, यह आपने ध्यान रखना है। जो भी टीम जीतेगी वो पहले बैटिंग करने जाएगी, टॉस जीतकर बैटिंग करने जाएगी और पहले जो है बोर्ड पर टारगेट लगाएगी। और अभी तक जो है इस ग्राउंड के ऊपर तीन मैचेस हुए हैं, तीन में से दो ही हो पाए हैं, एक जो मैच बारिश की वजह से रद्द हो गया था, तो उन दो मैचेस में भी जो है जिन्होंने पहले बैटिंग की है ना भाई, वही इस ग्राउंड पर जीते हैं। तो ये बात आपने ध्यान रखना है। जैसे कि मैंने बोला बैट्समैन को हेल्प मिलने वाली है और हाइट जिनकी ज़्यादा है इनिशियल ओवर में उन मीडियम पेसर्स को जो है हेल्प मिलेगी, ठीक है भाइयों। और अब बात कर लेते हैं जो मेन चीज़ है मेरे भाइयों, प्रोबली इलेवन कौन सी होने वाली है दोनों टीमों की। सबसे पहले मैं बात करूंगा Brisbane Heat की। Brisbane Heat की जो प्रोबली इलेवन है वो कौन सी है, जरा एक बार सुन लें आप। सबसे पहले जो है जोस ब्राउन, फिर कोलिन मुनरो, वन डाउन आएंगे भाई मैक्सवेनी, उसके बाद मैट रेनिशा, और फिर आएंगे सैम बिलिंग्स, फिर जो है पोल वोल्टर, पोल वोल्टर भी मस्ट पिक रहेंगे अभी बोल देता हूँ। उसके बाद जावियर बार्टलेट, फिर माइकल नज़र, फिर स्पेंसर जॉनसन और फिर मिचेल स्वेप्सन और एम कुनेमैन। अब ये भाई ग्यारह प्लेयर्स की जो है मैंने अभी आपको बताए हैं जो प्रोबेबली कल की टीम में हो सकते हैं। और इन ग्यारह के ग्यारह में प्लेयर्स में से ना मैं कुछ आपको यूनिक प्लेयर्स अभी बता देता हूँ इस टीम के, और वो क्या कुछ करने वाले हैं। सबसे पहले मैं एक बात बता देता हूँ आपको, माइकल नज़र, ठीक है, पिछले मैच में जो है इन्होंने दो ओवर डाले, कोई विकेट नहीं मिला। उससे पिछले मैच में जो है इन्होंने सिर्फ एक ओवर डाला था, कोई विकेट नहीं मिला। पिछले मैच में इन्होंने एक रन आउट किया था, अगर आपको याद हो। ये शुरू में ही पावर प्ले में ही बॉल डालते हैं, बॉल लेकिन अच्छी डालते हैं भाई, दो ओवर डालते हैं, अब उसमें विकेट मिलना ना मिलना आप खुद देख लो। एक बॉलर ने दो ओवर डालने हैं, एक बॉलर ने डालने हैं चार ओवर, तो भाई आप कौन से बॉलर के साथ जाने वाले हो, सेफ कौन सा है, चार ओवर में है, चौबीस चार ओवर में चौबीस बॉल डालनी है, जो बॉलर चौबीस बॉल डालने जाएगा तो थोड़ी सी भाई टी ट्वेंटी के अंदर ये रहता है, विकेट मिल जाते हैं, चांसेस बढ़ जाते हैं। तो अब आपने देखना है कि माइकल नेजर को टीम में लेना है या नहीं लेना है, ये बात आप ध्यान से सुन लेना भाइयों, ठीक है। स्पिनर के लिए इस विकेट पे कुछ बहुत ज़्यादा नहीं है, तो अगर आप चाहो तो स्पिनर को अवॉइड भी कर सकते हो, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि स्पिनर को विकेट नहीं मिलती, मिलती हैं लेकिन कम मिलती हैं, ठीक है भाइयों। इसके अलावा एक और प्लेयर के बारे में बात करना चाहूँगा, कोलिन मुनरो। कोलिन मुनरो के पहले स्टार्टिंग के मैच जो है काफ़ी अच्छे गए, पहले दो मैचेस में तो बहुत अच्छी इनिंग खेली, लेकिन उसके बाद जो है ना लगातार आउट होते आ रहे हैं। तो कल के मैच में ये क्या कर सकते हैं, तो मेरी बात सुन लो भाई, अगर तो ये करते हैं पहले बैटिंग, तब तो ये आपकी टीम में होने चाहिए। अगर आपकी टीम में अगर सॉरी ये अगर इनकी बैटिंग सेकंड होती है तब जो है आप लोगों ने इसको थोड़ा सा कैप्टन वाइस कैप्टन ही बनाना, अगर वैसे आप चाहो तो इन टीम में लेके चले जाना, ये बात आपने ध्यान रखनी है, ठीक है भाई। एक इनके बोल रहे हैं जॉनसन, जॉनसन को मैं इसलिए बोलता हूँ हाइट अच्छी है उनकी, तो कल जो है वो अच्छा कर सकते हैं भाइयों, ये अब आपने ध्यान रखना है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं भाई सेकंड टीम की, Hobart Hurricanes की प्रोबेबली इलेवन कौन से होने वाली है मेरे अकॉर्डिंग। सबसे पहले जो है भाई ओपनर वही आएंगे मैकडोरमट और ज्यूल, वन डाउन आएंगे भाई मैकराइट, टू डाउन पिछले मैच के हीरो सैम हेन, फिर आएंगे कोरी एंडरसन, इन्होंने भी पिछले मैच में अच्छा किया। उसके बाद टी टीम डेविड, फिर निखिल चौधरी, फिर क्रिस जॉर्डन, फिर नेथन एलिस, फिर भाई चाइना मैन पुडे डोले, और उसके बाद जो है रेल मेरेडिथ। ये होने वाली है प्रोबेबली इलेवन Hobart Hurricanes की। Hobart Hurricanes के कुछ यूनिक प्लेयर्स के बारे में मैं बात करना चाहूँगा, आपको बता दूं जो कि कल अच्छा कर सकते हैं। उनमें से सबसे पहले मैं नाम लूँगा middle order batsman Sam Hain या मैकराइट, इन दोनों में से भाई कल एक बंदा जो है ना परफॉर्म करेगा। उसका रीज़न ये है, इस विकेट के ऊपर एक और हिस्ट्री रही है शुरू से ही, जो ओपनर बल्लेबाज होते हैं वो इतना स्कोर नहीं करते जितना मिडिल ऑर्डर रोल प्ले करता है। तो इन दोनों में से कोई एक प्लेयर हम कल विकेट को देखकर फर्स्ट इनिंग या सेकंड इनिंग की बैटिंग देखकर इनमें से एक बंदा पिक करेंगे। अगर आप उस टाइम पे वीडियो ना देख पाएँ या टेलीग्राम को ना कर पाएँ, अगर आप टीम बनाना चाहें तो आपने याद रखना है कि मिडिल ऑर्डर बैट्समैन को कल जो है ज़्यादा इन्वॉल्व करना है। उसके बाद भाई कोरी एंडरसन पिछले मैच में अच्छे दिखे, बॉलिंग में तो कुछ खास नहीं कर पाए, लेकिन लास्ट में आके कुछ रन कर दिए। टीम डेविड पिछले मैच में भाइयों एक ओवर भी डाला और विकेट भी मिल गई, तो ध्यान रखना, ठीक है। ये मिडिल ऑर्डर के मैंने तीन चार बंदों के नाम दिए हैं, ये एक अच्छा रोल प्ले कर सकते हैं कल वाले मैच में, ठीक है। निखिल चौधरी भी कल बॉल डालते आपको नजर आ सकते हैं, ठीक है। और बॉलिंग में भाई मेरेडिथ और नेथन एलिस, ठीक है, दोनों इनके स्ट्राइकर बॉलर हैं। अगर इन दोनों में से कल के लिए कोई एक पिक हो सकता है तो वो हो सकता है मेरेडिथ। अगर दोनों में से कोई आपने एक लेना है, शायद मैं कल दोनों के साथ जाऊँ विकेट के अकॉर्डिंग, लेकिन अगर आपने आपको आप अपनी टीम बना रहे हैं, कोई पेज फर्स्ट जाता है, आपको लग रहा है भी दोनों में से कोई एक उठाना है, आमतौर पर ऐसा होता है, तो आप कल मेरेडिथ के लिए जा सकते हैं। उसका रीज़न है, उसका रीज़न ये है, हेड टू हेड में दोनों टीम्स में मेरेडिथ की काफ़ी अच्छी विकेट्स हैं। और दूसरी बात मैं आपको एक और बता दूँ, जिस विकेट पर बाउंस रहता है ना वहाँ पर मेरेडिथ ज़्यादा अच्छा रोल प्ले करते हैं अगर हम कंपैरिजन करें एलिस के साथ। और फर्स्ट इनिंग सेकंड इनिंग दोनों के आंकड़े मेरेडिथ के अच्छे होते हैं, हेड टू हेड में भी इनके मुकाबले बहुत अच्छे हैं, इस ग्राउंड पे भी इसके इनके आंकड़े बहुत अच्छे हैं, तो आप कल इनको लेके जा सकते हैं, ठीक है भाइयों। तो ये तो थी दोनों टीमों की प्रोबेबली इलेवन। और अब मैं बात कर लेता हूँ भाई अपनी Dream 11 की टीम कल के मैच में मेरी कौन से होने वाली है। लेकिन उससे पहले मैं दोस्तों आपको एक और बात बताना चाहूँगा, जो भी मैं टीम देने जा रहा हूँ ये मेरी फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम जो है मैं आपको हर मैच की तरह पिच को देखकर, दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन को देखकर, पिच का व्यवहार देखकर, पिच रिपोर्ट को देखकर, प्लेयर्स की बॉडी लैंग्वेज देखकर जो मैं है टेलीग्राम पर अपनी टीम देता हूँ। SPORTSWOOD18 आप कैपिटल लेटर में सर्च करिए टेलीग्राम पर जाकर, आपको बड़े ईजिली मेरा चैनल मिल जाएगा। अगर तब भी नहीं मिले तो आप भाई आराम से जाकर जो है डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, आप ज्वाइन कर सकते हैं, बहुत ईजी है। SPORTSWOOD18 कैपिटल लेटर्स में भरिए, आपको सामने जो है ना मेरा चैनल दिख जाएगा। साढ़े सात सौ सब्सक्राइब करके समथिंग मेरे सब्सक्राइबर हैं, बहुत थोड़े हैं मेरे भाइयों। और जल्दी से आप ज़्यादा करवा दो, क्योंकि आप सबको पता है कि मैं पैसे तो लेता नहीं हूँ किसी भाई से, और भगवान करे आगे ना ही लें, आप ऐसे ही जो है हम अच्छा करते रहें और कभी पैसे ना ही लेने की ज़रूरत पड़े ना ही मैं लूँगा, जैसा कि मेरा मन है भाइयों। तो दोस्तों बिना वक्त जाहिर किए मैं आपको टीम बता देता हूँ। विकेट कीपर में जा रहा हूँ मैकडोरमेट के साथ। बैटिंग में मैं जो है मैं चार बैट्समैन के साथ जा रहा हूँ, मुनरो, सैमहेन और उसके बाद जो है ज्यूल और मैकराइट। और दो ऑलराउंडर के साथ जा रहा हूँ भाइयों, जॉर्डन और वॉल्टर। और चार बॉलर्स के साथ जा रहा हूँ, बार्टलेट, मेरेडिथ, जॉनसन और एलिस। अब दोबारा से फिर बोल देता हूँ भाइयों, ये जो मेरी टीम अभी मैंने दी है Dream 11 के ऊपर, अभी ये मेरी फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम जो है मैं आपको कल दूंगा, मैच से दस मिनट पहले या पंद्रह मिनट पहले आपको मैं प्रोवाइड करवा दूंगा टेलीग्राम पर SPORTSWOOD18। जो जिन्होंने अभी तक ज्वाइन नहीं किया जल्दी से कर लो भाइयों, और जिन्होंने अभी तक भाइयों YouTube Channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लो, और टेलीग्राम पे भी कर लो, क्योंकि भाइयों दोनों के दो फ्री हैं। और दोस्तों एक बात और बताना चाहूँगा कि यार बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, तो भाई मैं आपसे कुछ नहीं बोलता, सिर्फ एक बार बोलता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें भाइयों, ठीक है। और अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, और इंस्टाग्राम पर आप SPORTSWOOD18 में आप मेरे साथ जुड़े ही होंगे सभी, तो वहाँ भी जो है आप मेरे साथ जाके बातचीत कर सकते हैं। सभी का जवाब देता हूँ जिन्होंने मैसेज किया है, सब इस बात का गवाह हैं। तो दोस्तों अब बिना वक्त गवाए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, तो मिलते हैं कल की वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब।